तो हाय गैस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। मैं हूं रोहित और मैं एक web डेवलपर हूं in a company. I am working in a company. So मैं आपको स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक आपको पूरा पूरा Web Development सिखाऊंगा, ठीक है। तो इस सीरीज़ में हम लोग पूरा का पूरा Web Development सीखने वाले हैं। इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या चीज़ें इसके लिए रिक्वायर्ड है, क्या क्या चीज़ें आपको आनी चाहिए, क्या चीज़ें आपको नहीं भी आती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको, फर्स्ट तो इंट्रोडक्शन वीडियो है और इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं कि what is web. ठीक है, web, हम लोग Web Development सीखने वाले हैं तो हम लोग को पता होना चाहिए कि web क्या होता है, क्योंकि इसी को हमको develop करना है। ठीक है, क्योंकि इसी को हमको develop करना है। तो होता क्या है भाई web, web होता क्या है? तो हम लोग website जानते होंगे, I think website जानते होंगे। तो website में लाइक हम लोग एक website अभी ओपन कर लेते हैं कोई भी, लाइक हमने यूट्यूब खोल लिया, ओपन कर लिया, लाइक हमने यूट्यूब ओपन कर लिया, यूट्यूब डॉट कॉम। ठीक है, तो यूट्यूब डॉट कॉम हमने ओपन करा, तो यूट्यूब डॉट कॉम क्या है, एक website है, it's a website you know. तो website है एक, तो इसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरत है, web. Web, web website किसके थ्रू चल रहा है, web के थ्रू। डब्ल्यू डब्ल्यू जो डब्ल्यू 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 है वो क्या है, वर्ल्ड वाइड web. ठीक है, तो web हम लोग ब्राउज़र के थ्रू जो कुछ भी एक्सेस कर पा रहे हैं वो web है। ठीक है, वो एक्चुअल में website है लेकिन शॉर्ट में उसको बोला जाता है web, तो वो हो गया web. ठीक है, हम लोगों को समझ में आ गया क्या है web. तो web एक तरह का website ही होता है। ठीक है, एक तरह का क्या एक्चुअली website ही है web, और web से मिल करके बना है website, web पेजेस का कॉम्बिनेशन से बना है website. ठीक है, देखिए इसमें जो है सो ती, तीन चीज, दो चीज़ें आती हैं, फ्रंट एंड एक आता है और एक बैक एंड आता है। ठीक है, तो फ्रंट एंड में क्या क्या होता है भाई? फ्रंट एंड तो सब कोई बोलता है बहुत सारा front end, front end, front end क्या है फ्रंट एंड? तो इसमें आता है H T M L, C S S और Javascript. ये तीनों क्या है, एक मार्केट लैंग्वेज है, C S S style cascading style sheet है, इसके थ्रू सिर्फ हम लोग स्टाइलिंग कर सकते हैं, ये कोई इसके थ्रू हम कभी हम लोग लॉजिक नहीं लिख सकते। ठीक है, ये क्या है, ये हमारा है Javascript, इसके थ्रू हम लोग फंक्शनैलिटी बनाते हैं। ठीक है, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि html क्या है, इंटरनल ऑर्गन्स। ठीक है, इंटरनल ऑर्गन। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल से समझते हैं इसको कुछ इमेजेस के थ्रू। तो लाइक मान लीजिए, ये देखिए, ये हो गया हमारा html पूरा का पूरा, पूरा का पूरा ये हमारा है html। क्या है हमारा html। ठीक है, ये हमारा हो गया टोटल html।
ये हमारा हो गया H T M L. H T M L क्या होता है, हम लोग सिर्फ सिंपल स्ट्रक्चर बनाते हैं किसी भी वेब पेज का। लाइक अगर हम लोग यूट्यूब में से इस सारा सी एस एस अगर हटा दें तो देखिए आपका कैसा दिखेगा पूरा का पूरा यूट्यूब, ठीक है। आप सी एस एस हटा सकते हैं, मैं सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, बस मैं आपको एक्सप्लेन करने की सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ कि कैसे एक्चुअली में काम करते हैं। लोग बताते हैं सी एस एस क्या होता है। चलिए बड़ी website है तो मैं इसमें से थोड़ा सा चलिए गूगल का गूगल डॉट कॉम खोल लेता हूँ मैं, ठीक है, गूगल डॉट कॉम, ठीक है, ये गूगल डॉट कॉम है। अब इसमें से मैंने सी एस एस अगर हटा दिया इसका तो देखिए किस तरह से दिखेगा। लाइक मैं हेडिंग टैग में गया, एक्चुअली जितना भी सी एस एस लगे रहते हैं वो हेडिंग टैग में ही लगे रहते हैं, ठीक है। तो हेडिंग टैग से मैं सी एस एस सिंपल हटा देता हूँ, एक्चुअली मैं हेडिंग टैग को ही पूरा हटा देता हूँ। देखिए, देख सकते हैं विदाउट सी एस एस कैसे दिख रहे हैं, कोई कोई मैनर्स है, कोई स्ट्रक्चर वे है, कोई वे है इसको देखने का, आपको कैसे दिख रहे हैं, कोई भी वे नहीं है, कोई भी स्ट्रक्चर्ड वे में नहीं है ये। विदाउट सी एस एस देख सकते हैं ये कैसे दिखेगा। देखिए यूट्यूब का हालत देखिए, देख रहे हैं यूट्यूब का हालत without C S S, without C S S YouTube का हालत देखिए, you video कहाँ चल गया, आइकन कहाँ चल गया, कोई ठीक नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्यों हुई, क्योंकि इसमें सी एस एस नहीं लगे हुए, ठीक है। ये सारे C S S, C S S ये देखिए, ये हो गया खाली html, ठीक है, खाली html है तो खाली html सिर्फ इसका स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं। किसी भी website का इंटरनल ऑर्गन्स बोल सकते हैं उसको। जैसे अगर एक इंसान के अंदर माना जाए तो उसका जो हड्डी हो गया ना, हड्डी हड्डी हो गया उसका html, ठीक है। हड्डी के ऊपर जो मांस है हमारा, मांस है और कुछ खून लगे हुए हैं, खून है हमारे, ब्लड्स है, वो क्या हो गए हमारे, हमारे हो गए सी एस एस। लाइक अगर इसको हम रिफ्रेश करते हैं, ये एक्चुअली सिर्फ मेरे साइड में हुआ है, ऐसा नहीं कि पूरा यूट्यूब का ही हो गया, ठीक है। ये इसको मैं रिफ्रेश करूँगा फिर से वही चीज़ रीलोड हो गए, ठीक है। और html जो है ना, मेन होता है हमारा html ही। अगर आपका सी एस एस नहीं है तो भी आप एक website बना सकते हैं। आपका पास अगर आप सी एस एस यूज नहीं करते हैं तो आप एक website बना सकते हैं सिर्फ html के थ्रू ही, ठीक है। अगर html के थ्रू ही देखना है तो मैं आपको कोई कोई website दिखाता हूँ, html website सिर्फ html में बना हुआ होगा, ठीक है। ये देखिए, ये भी एक website है वर्ल्ड वाइड वेब, लेकिन ये क्या है, एक html से सिर्फ बना हुआ है। ये भी एक website है, इसमें भी आप सारा इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं जो डालना चाहते हैं, लेकिन लोगों को अच्छे से दिखाने के लिए सिर्फ हम लोग सी एस एस यूज करते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा, ये गाड़ी का क्या हो गया, ये html हो गया। अगर मान लीजिए ये, ये सारे लोहे के पार्ट्स अगर नहीं लगे रहते तो क्या गाड़ी चल पाता? इस पर अगर हम लोग खाली प्लेट लगा देते ऊपर से, तो ये H T M L must है किसी भी वेब पेजेस को डिज़ाइन डेवलप करने के लिए हम लोगों को html आना ही आना चाहिए, ठीक है। तो html किसी भी वेब पेज को डेवलप करने के लिए आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है css। css ऑप्शनल है, ठीक है। css देने के बाद हमारा कुछ ऐसा हो जाता है गाड़ी का हालत, देख रहे हैं कितना मस्त दिख रहा है, कितना मस्त दिख रहा है, देख सकते हैं एकदम कितना अट्रैक्टिव दिख रहा है। अभी थोड़ी देर पहले कैसे दिख रहा था ऐसा, लेकिन इसमें css लगाने के बाद ऐसा दिख रहा है, ठीक है। लेकिन ये css लगाने के बाद भी किस, ये गाड़ी किसी काम का नहीं है। अब बताइए क्यों? क्योंकि हमने गाड़ी को क्यों बनाया, क्या मकसद था गाड़ी बनाने का? मकसद हमारा ये था कि गाड़ी जो है रोड पे चले, रोड पे चले और इसमें कुछ लोग बैठ करके, आ, रनिंग कर सके, ठीक है, रनिंग कर सके, इस पे रोड पे रनिंग कर सके गाड़ी। तो अगर ये css लगाने के बाद सिर्फ डिज़ाइन अच्छा हो गया इसका, तो हमको, मुझे क्या फ़ायदा है, एक आम पब्लिक को क्या फ़ायदा है, एक नॉर्मल इंसान को कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो घर में गाड़ी में बैठने के लिए तो गाड़ी नहीं बनाएगा ना। गाड़ी बनाया बैठ करके फिर उतर जा रहा, फिर बैठ रहा, फिर उतर जा रहा, ऐसा बनाने के लिए तो नहीं बनाएगा। एब्सोल्युटली राइट, ठीक है। वो बनाएगा रोड पे चलने के लिए, अपनी सुविधा के लिए गाड़ी बनाए। इतना पैसा 1 करोड़ 2 करोड़ में गाड़ी खरीद रहा है, 1 करोड़ नहीं फिर भी 10-20 लाख का गाड़ी तो कम से कम होगा ना। एक एवरेज जितना भी अगर व्हीकल आज का टाइम में आता है तो 10-20 लाख से तो कम में नहीं आता है, ठीक है। तो 10-20 लाख लगा करके कोई गाड़ी में बैठने उतरने चढ़ने के लिए नहीं लेगा, ठीक है। तो इस पर चलने के लिए लिया। तो चलने और चलाने का काम कौन करता है हमारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में? वो करता है हमारा Javascript, ठीक है। Javascript हमारा काम करता है चलाने का। तो देख सकते हैं गाड़ी रनिंग में आ गया, ये देखिए मस्त एकदम चल रहा है गाड़ी। तो एक गाड़ी हमने बनाया, उसके बाद हमने वीडियो गाड़ी को चलाने के लिए बनाया, ठीक है। तो चलाने का काम कौन करता है? Javascript, ठीक है। चलाने का काम कौन करता है, इसको फंक्शनैलिटी कौन प्रोवाइड करना है कि किस तरह से चल-, चलाना है, वो हमारा प्रोवाइड करता है Javascript. तो ये हमारे, ये हमने किस लेवल पे बातें की, अभी हमने सिर्फ यूज़र लेवल की बातें की, मतलब जो यूज़र की तरफ, मतलब फ्रंट एंड की तरफ ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब हमारा आता है मेन चीज़ है वो है कोर बैकएंड, सिर्फ बैकएंड। अब हमारा चीज़, हमारा कॉन्सेप्ट उठ के आता है बैकएंड। तो बैकएंड पे बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, देख सकते हैं। मैं आपको अभी फ्रंट एंड का एक डायग्राम दिखाता हूँ, देख सकते हैं फ्रंट एंड का डायग्राम है। तो फ्रंट एंड का डायग्राम में क्या होता है, फ्रंट एंड का डायग्राम में होता है html, ठीक है, css, ठीक है, और Javascript, ठीक है। और इसके थ्रू भी html का तो अभी तक कोई फ्रेमवर्क नहीं है, ठीक है, html का कोई फ्रेमवर्क नहीं है, लेकिन css का फ्रेमवर्क देख लीजिए। css का फ्रेमवर्क मल्टीपल फ्रेमवर्क है। सबसे पहला में bootstrap आता है हमारा, ठीक है, उसके बाद हमारा आता है Bulma foundation, material css, बहुत सारा materialize CSS, Tailwind CSS, बहुत सारा, फिर अभी प्योर css, सारे चीज़, बहुत सारे css आते हैं, सास है, लेस है, ये सारे हैं। तो हम लोग सिर्फ कुछ ही चीज़ों पे फोकस करेंगे, ठीक है। css में हम लोग देखेंगे bootstrap को अच्छे से, ठीक है, टेलविन css में मूव करेंगे, लेकिन हम लोग ज़्यादा अभी फोकस रहेगा हमारा स्टार्टिंग में bootstrap पे, ठीक है। Javascript पे आते हैं। Javascript में हमारा क्या है, बहुत सारे फ्रेमवर्क है, तो हम लोग को इतना सारे फ्रेमवर्क पर ध्यान नहीं देना है, सिर्फ जान लेना है कि क्या होता है, ठीक है। अगर आपको जाने का जानने का अगर इच्छा हो तो ये सारे जो मटेरियल है मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा क्या हो है ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये देखिए Javascript में ज़्यादा चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं। Javascript में बहुत सारे फ्रेमवर्क्स है, बहुत सारे पैकेजेस है, बहुत सारे लाइब्रेरीज है, ठीक है। तो देख सकते हैं एंगुलर है, react है, व्यू जेएस है, ये सारे हैं सिंगल पेजेस एप्लीकेशन बनाने के लिए, ठीक है। जे क्वेरी है, फिर टाइप स्क्रिप्ट है, एक्मा स्क्रिप्ट है, बहुत सारे Javascript, ये सब हम लोग को देखना नहीं है। हम लोग को Javascript एक्चुअली स्टार्टिंग में हम लोग देखेंगे भी नहीं, हम लोग सिर्फ का हम लोग का फोकस रहेगा html पे, css पे, क्योंकि हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग को website बनाना है, ना कि हम लोग इन सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में उझल उलझ के रह जाए। हम लोग स्टार्टिंग से ही website बनाने पे फोकस करेंगे और website ही हम लोग को बनाना है, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को एब्सोल्युटली क्या बनाना है, website. Website हम लोग बनाएंगे तब सीख जाएंगे, फिर रिक्वायरमेंट आएगा जगह Javascript का, तो फिर हम लोग Javascript की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। हम लोग सिर्फ html और css का यूज़ करके ही हम लोग एक प्रोजेक्ट बनाएंगे, एक दो प्रोजेक्ट बनाएंगे, उसके बाद हम लोग बैकएंड की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब मूव करते हैं हमारा बैकएंड की तरफ। बैकएंड में हम लोग यूज़ करेंगे PHP, MySQL database, ठीक है। PHP programming जो हमारा कोड प्रोग्रामिंग रहेगा, ये तो हम लोग को यूज़ करना मस्ट है, इसके बिना हम लोग कोडिंग कर ही नहीं सकते, ठीक है। ये हम लोगों का होना मस्त है और इसके बिना हम लोग कोडिंग कर ही नहीं सकते। MySQL हमारा डेटाबेस रहेगा। डेटाबेस हम लोग मल्टीपल कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी, किसी और पर्सन को कोई, कोई और लैंग्वेज आती है, लाइक ओरेकल आता हो, SQLite आता हो, पोस्टग्रेस SQL आता हो, अगर किसी में से किसी डेटाबेस का आपको अगर नॉलेज है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वो MySQL use करना कोई मस्ट नहीं है, मैं आपको कनेक्शन बता दूंगा कि किस तरह से आपको कनेक्शन करना है उन सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के साथ। लेकिन PHP में जो है सो MySQL by default configured आता है, ठीक है। हम लोगों को कोई भी कॉन्फ़िगरेशन नहीं करना पड़ता है, इसीलिए हम लोग MySQL must use करेंगे, हम लोगों को कोई टेंशन नहीं रहेगा। जैम सर्वर के साथ बाय डिफॉल्ट कॉन्फ़िगर्ड मिलता है हम लोग को, ठीक है। तो चलिए इसका एक बार थोड़ा डायग्राम देख लेते हैं हम लोग बैकएंड का। तो बैकएंड का देख सकते हैं, बैकएंड में हम लोग मल्टीपल लैंग्वेजेस का यूज़ कर सकते हैं। देखो सबसे पहले आता है पीएचपी, हमारा हमारा चाहिए था अच्छा सा पीएचपी। उसके बाद नोड जेएस है, पाइथन है, रूबी है, जावा है, ग्लैंक है, सी शार्प है, और भी बहुत सारा है। स्टोरेज के लिए देख सकते हैं, जो मैंने अभी डेटाबेस के बारे में बताया, एक्चुअली में स्टोरेज ही है, क्योंकि हम लोग उसके अंदर डेटा रखते हैं, ठीक है। डेटा रखते हैं तो क्या हो गया, स्टोरेज। तो स्टोरेज में क्या है, Postgres, Maria DB, MySQL, Mongo DB, ये सारे जो है डेटाबेसेस हैं। डेटाबेसेस, तो डेटाबेसेस में हम लोग किस पे फोकस करने वाले हैं, माइस्क्यूएल पे। हम लोग माइस्क्यूएल डेटाबेस पे फोकस करेंगे, ठीक है। और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस है, लेकिन हम लोग उतना हम लोग को ध्यान दिमाग नहीं लगाना है बाकी सारे लैंग्वेजेस पे, हम लोग को सिर्फ माइस्क्यूएल पर ध्यान देना है। माइस्क्यूएल जो है सब एक डेटाबेस क्वेरी लैंग्वेज है, ठीक है। और हम लोग जो है सो फिर आएंगे पीएचपी पे। पीएचपी हमारा जो रहेगा कोर लैंग्वेज रहेगा, ठीक है। इसके लिए हम लोग laravel भी सीखेंगे, laravel जो कि है हम लोग बाद में सीखेंगे। आगे हम लोग पहले कोर चीज़ें देख लेंगे बैकएंड में कि कोर चीज़ें कैसे काम करती है, उसके बाद, क्योंकि आपको एक फ्रेमवर्क की नॉलेज होने के लिए, फ्रेमवर्क आपको सीखने के लिए एक कोर लैंग्वेज का अच्छा से नॉलेज होना मस्ट है, क्योंकि अगर आप एक फ्रेमवर्क में मूव करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें उसमें बाय डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगर्ड रहते हैं, जो आप कोर पे करते हैं वो चीज़ें, सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो उससे आप हाई लेवल की चीज़ें करते हैं, तो उससे अगर हाई लेवल की चीज़ें कर रहे हैं तो आपको लो लेवल की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। लाइक अगर आपने साइकिल चलाना नहीं सीखा है, अगर साइकिल चलाना नहीं सीखा है, अगर आप डायरेक्ट बाइक चलाना स्टार्ट करते हैं तो मान लीजिए कि अगर साइकिल से आप गिरते हैं, ठीक है, एग्जांपल से मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप साइकिल से गिरते हैं तो आपको कम चोटें लगेगी, ठीक है, लेकिन अगर आप बाइक से गिर जाएंगे ना तो बहुत बड़ी बड़ी चोटें लग सकती है, ठीक है। तो इसीलिए ये एग्जाम्पल इस तरह से है कि अगर अगर आपको P H core P H P आती है, कोर पी एच पी अगर नहीं आता है, ठीक है, तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं होगा, क्योंकि आप कोर पी एच पी आराम से सीख सकते हैं, ठीक है, और आपको बहुत सारे रिसोर्स भी मिल जाएंगे सीखने के लिए। और उसमें आपका लॉजिक अगर मजबूत हो गया तो फिर laravel पर अगर आप किसी फ्रेमवर्क पर आप मूव करेंगे तो उसमें आप और अच्छे से चीज़ों को सीख पाएंगे, सोच पाएंगे और अच्छी अच्छी चीज़ें कर पाएंगे, क्योंकि इसमें मल्टीपल भंडार होता है पूरा का पूरा, ठीक है, क्योंकि कोर चीज़ों को ही मिक्स करके एक फ्रेमवर्क बनाया जाता है। फ्रेमवर्क कोई ऐसा नहीं है कि पहले से, जैसे अगर एक फ्रेमवर्क क्या होता है, बना बनाया चीज़ें होती है उसमें, लाइक दो मिनट वाला मैगी जैसा कि सिर्फ पानी में डालो, निकालो और खा लो, ठीक है, ऐसा ही होता है फ्रेमवर्क। तो वो जो दो मिनट का मैगी जो बनाया गया है वो उसको पहले ना किसी न किसी प्रोसेस के थ्रू उसको गुजारा गया है, तभी तो दो मिनट बनने लायक हुआ। वो पहले से कुछ परसेंट बना हुआ आता है, ठीक है, कुछ परसेंट जो बना हुआ आता है उसी को हम लोग सिर्फ पानी में डालते हैं, मसाला डालते हैं और पानी के साथ निकाल करके खा लेते हैं। तो उसका प्रोसेस पहले कर दिया गया है, तभी हम लोग उसका 95% बना दिया गया है पहले ही, तभी हम लोग उसको खा पाते हैं, नहीं तो हम लोग नहीं खा सकते हैं उसको, ठीक है। तो फ्रेमवर्क भी कुछ ऐसी होता है। अब हम लोग आते हैं अपना हम लोग माई डेटाबेस पे चले आए, ठीक है। माई डेटाबेस हम लोग प्रोग्रामिंग के लिए हम लोग पी एच पी यूज़ करेंगे, माई डेटाबेस यूज़ करेंगे। और देखिए इसमें ना एक दो चीज़ें होती है, core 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 of framework, ये चीज़ें दोनों में ही होती हैं, आपको मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। तो इन दोनों को मैंने तीसरे स्टेप में लिखा है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें ही फ्रंट एंड लेवल पे भी होती है, बैक एंड लेवल पे भी दोनों चीज़ें होती है। Core programming back end level पे भी करते हैं और फ्रेमवर्क भी बैक एंड लेवल पे होता है, और कोर प्रोग्रामिंग क्या बोलते हैं इस front end back front end level पे भी होता है और फ्रेमवर्क भी फ्रंट एंड लेवल पे होता है। लाइक Javascript का होता है, Javascript का फ्रेमवर्क है, react हो गया हमारा, react हो गया, एंगुलर, एंगुलर हो गया हमारा, ठीक है। css का हमारा हो जाता है bootstrap, bootstrap, Tailwind, Tailwind C S S and E T C, ठीक है। टेलविंड css हमारा हो जाता है और इसका जो होता है एंगुलर हो जाता है, ठीक है। तो स्पेलिंग पर उतना ध्यान नहीं देना आपको। और बैकएंड में हमारा हो जाता है जो फ्रेमवर्क है, जैसे पीएचपी का हमारा हो जाता है laravel, ठीक है, laravel हो जाता है। उसके बाद सीआई है हमारा कोडिग्नेटर, कोडिग्नेटर हो जाता है सीआई। तो ये सीआई पे हम लोग को ध्यान नहीं देना है, हम लोग जो ध्यान देंगे वो है laravel. बैकएंड लेवल पे जो फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क देखने वाले हैं वो laravel है। फ्रंट एंड लेवल पर हम लोग react देखेंगे और bootstrap देखेंगे, ठीक है। लेकिन पहले हम लोग जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक एक वीडियो सारे चीज़ों का आएगा, ठीक है। हम लोग स्टार्टिंग में जो देखेंगे, हम लोग सबसे पहले देखेंगे bootstrap, उसके बाद हम लोग देखेंगे react. पहले हम लोग html और css का यूज़ करके एक website बना लेंगे, ठीक है, इन दोनों का यूज़ करके। उसके बाद हम लोग आएंगे बैकएंड पे, पीएचपी प्रोग्रामिंग पे, ठीक है। पीएचपी प्रोग्रामिंग पे आने के बाद हम लोग फिर अगर हम लोग को ज़रूरत पड़ा तो हम लोग फिर Javascript की तरफ मूव करेंगे, नहीं तो हम लोगों का काम जो है 90% काम जो है सो हम लोगों का bootstrap से ही हो जाएगा, क्योंकि उसमें Javascript इंक्लूडेड रहता है, ठीक है। तो हम लोगों को Javascript का I think ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन जहाँ तक मैंने Development अभी तक एक्सपीरियंस किया है, मुझे उतना ज़्यादा Javascript का ज़रूरत नहीं पड़ा है, क्योंकि bootstrap के Javascript से काम हो जाता है जेक्वेरी वगैरह से, ठीक है। तो उतना ज़रूरत नहीं पड़ता है आपको Javascript का मास्टर बनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़ी बहुत नॉलेज होना चाहिए डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल का, डोम का अगर थोड़ा बहुत भी अगर आपको नॉलेज होगा जो कि मैं बता दूंगा, ठीक है, तो उससे आपका काम हो जाएगा। उसके बाद हम लोग का मटेरियल, माई मटेरियल, मेरी तरफ से क्या क्या चीज़ें रहेंगी, ठीक है, तो मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। फ्रंट एंड में हम लोग bootstrap और react जेएस यूज करेंगे, बैक एंड में वही कोर पीएचपी और laravel रहेगा हमारा। अब हम लोग सीरीज को कैसे स्टार्ट करेंगे, सीरीज को हम लोग स्टार्ट कैसे करेंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए स्टेप फाइव में लिख देता हूँ, ठीक है। स्टेप फाइव में हम लोग को क्या रहेगा, हम लोग क्या बताएंगे, हम क्या, मेरा इसमें मटेरियल क्या क्या रहे चीज़ें रहेंगी। जैसे कि मैं आ, आ, आपको html का कंप्लीट एक वीडियो मिलेगा, वन वीडियो, ठीक है, html का कंप्लीट एक वीडियो मिलेगा। ठीक है। फिर दूसरा जो हमारा वीडियो आएगा वो css का आएगा, ठीक है, css का कंप्लीट वीडियो एक मिलेगा, css का एक कंप्लीट वीडियो मिलेगा, ठीक है। क्योंकि हम लोग फ्रंट एंड पे ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, ठीक है। हम लोग हम लोग का मेन फोकस रहेगा Development, तो हम लोग Development पे ज़्यादा फोकस करेंगे। Development पे इसलिए फोकस ज़्यादा करेंगे क्योंकि हम लोग को website बनाना है भाई, हम लोग को कोर चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देनी नहीं है, हम लोग कोर चीज़ें Development करते करते सीखेंगे और वो ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद रहेंगे, क्योंकि हम लोग को इंटरेस्ट भी आएगा। अगर हम लोगों को कुछ पता ही नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है तो हम लोग को कैसे क्या, फिर मज़ा ही नहीं आएगा, और मज़ा ही नहीं आएगा तो हम लोग आगे सीख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो हम लोग को उन चीज़ें, उन उस सारी चीज़ें पर हम लोग को ध्यान देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग हम लोगों का bootstrap आएगा। अब bootstrap में कम से कम तीन वीडियो रहेगा, ठीक है। चौथा में हमारा आएगा प्रोजेक्ट, एक हमारा रहेगा, एक हमारा रहेगा स्टैटिक website, ठीक है, website रहेगा, लाइक ब्लॉग टाइप रहेगा, ये ब्लॉग ब्लॉग टाइप रहेगा। दूसरा जो हमारा रहेगा, दूसरा जो हमारा रहेगा रिज्यूमे रहेगा हमारा, ठीक है, रिज्यूमे साइट website रहेगा, रिज्यूमे website रहेगा। तीसरा जो हमारा रहेगा, तीसरा जो हमारा रहेगा, अगर हम लोग इतना बेसिक चीज़ें जान गए हैं तो हमारा थोड़ा बड़ा लेवल का रहेगा अब कुछ, तो हम लोग इसमें एक्चुअली डिजाइनिंग करेंगे तो हम लोग एक यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सिटी और स्कूल का कोई एक website बनाएंगे, ठीक है, स्कूल का website बनाएंगे, website बनाएंगे। और चौथा हमारा जो रहेगा ना सोशल मीडिया रहेगा, ठीक है, सोशल मीडिया और, आ, फूड ऑर्डरिंग। आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि इनमें से मैं किसका website बनाऊं, ऑर्डरिंग, फूड ऑर्डरिंग, इनमें से दोनों में से कोई एक रहेगा, ठीक है, इन सभी में से कोई एक रहने वाला है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मैं किस तरह का website बनाऊं। तो अगर आप जो चाहते हैं, जैसे मैंने स्कूल और, अ, यूनिवर्सिटी में से कोई एक बोला है, तो आप बोलेंगे कि अगर यूनिवर्सिटी तो यूनिवर्सिटी बना दूंगा, स्कूल बोलेंगे तो स्कूल बना दूंगा। तो आप जो बोलेंगे वो, वो सारी चीज़ें बनते रहेंगे। बस कमेंट में एक कमेंट में डाल दूंगा, ठीक है, एक मैं पोल डाल दूंगा और उस पोल में जिसमें ज़्यादा लाइक आएंगे मैं वो सारी चीज़ें उन, वही उसी का मैं website बनाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा मटेरियल कैसे हम लोग काम करेंगे। अब हम लोग मूव करते हैं बैकएंड की तरफ कि हम लोग हमारा बैकएंड में क्या-क्या चीज़ें रहने वाली है। तो देखिए बैकएंड में हमारा रहेगा स्टेप सिक्स, स्टेप सिक्स में हमारा रहेगा बैकएंड। अब बैकएंड में मैं क्या-क्या प्रोवाइड करने वाला हूँ आप लोगों को, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। एक्चुअली इसको फ्रंट एंड लिख देते तो ज़्यादा अच्छा रहता, ठीक है। तो बैकएंड में आपको क्या-क्या प्रोवाइड करने वाला हूँ वो थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए फ्रंट एंड बैकएंड में जो हमारा रहेगा, एक सबसे पहला हमारा अगर बैकएंड हम लोग सीखते हैं तो वो हमारा कोर पीएचपी होगा ना, होना चाहिए। कोर पीएचपी अगर हम लोग बढ़िया से सीखेंगे, क्योंकि हम लोगों को ये सीखना मस्ट है, अगर ये नहीं सीख पाए अच्छे से तो हम लोग कुछ भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। थोड़ा बहुत हम लोग नॉलेज लेंगे, थोड़ा बहुत हम लोग नॉलेज लेंगे माइस्क्यूएल का, माइस माइस्क्यूएल डेटाबेस का, ठीक है, माइस्क्यूएल डेटाबेस का लेंगे। फिर तीसरा में हम लोग जब नॉलेज लेंगे वो है हमारा आ, इतना इनफ है कोर पीएचपी और हम लोग माइस्क्यूएल डेटाबेस सीखने के बाद हम लोग प्रोजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग बनाएंगे क्रड एप्लीकेशन, एक क्रड एप्लीकेशन, क्रड एप्लीकेशन बनाएंगे। क्रड एप्लीकेशन बनाने के बाद एक हम लोग बनाएंगे dynamic website, dynamic simple website बनाएंगे, सिंपल website, ठीक है। उसके बाद हम लोग एक बनाएंगे उसके बाद हम लोग प्रोजेक्ट पे आएंगे, ठीक है, प्रोजेक्ट पे आएंगे, ठीक है। प्रोजेक्ट में एक्चुअली वो, वो जो था हमारा, ये जो क्रड एप्लीकेशन था, ये भी एक प्रोजेक्ट ही है। प्रोजेक्ट एक्चुअली नहीं बोल सकते क्योंकि ये जो है पहला स्टेप है किसी भी एप्लीकेशन को डेवलप करने का, ठीक है, फर्स्ट स्टेप बोल सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें हम लोग क्रड सीखते हैं, मतलब फ्रंट एंड के थ्रू डेटाबेस के अंदर कैसे क्रिएट, मतलब क्रिएट मीन्स कैसे आप इंसर्ट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, ये सारे चीज़ों को मिला करके बनता है क्रड। सी मतलब क्रिएट, आर मतलब रीड, ठीक है, यू मतलब अपडेट, डी मतलब डिलीट, ठीक है। तो हम लोग रीड कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे रीड कर सकते हैं, कैसे अपडेट कर सकते हैं, कैसे डिलीट कर सकते हैं, वो सारे चीज़ों को मिला करके एक बनता है क्रड, और क्रड को ही हम लोग बोलते हैं एप्लीकेशन, ठीक है। तो क्रड एप्लीकेशन एक बनाएंगे, उसके बाद एक सिंपल डायनेमिक website बनाएंगे, रिज्यूमे लाइक, चाहे एक स्टैटिक website को ही हम लोग डायनेमिक करेंगे, ठीक है। तो उस तरह का एक website बनाएंगे। फिर हम लोग का आता है प्रोजेक्ट। तो प्रोजेक्ट में हम लोग बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। प्रोजेक्ट में हम लोग एक बनाएंगे वही, जो हम लोग स्टैटिक website बनाए थे वही इसी का हम लोग डायनेमिक भी करेंगे। तो कोई एक यूनिवर्सिटी का website ले लेंगे, यूनिवर्सिटी website, website और स्कूल website, स्कूल website, ठीक है, और उसी को हम लोग डायनेमिक करेंगे, ठीक है। बी नंबर पे आता है हमारा, जो कि ये बहुत बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट होने वाला है, ठीक है। फिर हम लोग ई कॉमर्स लेंगे, ठीक है, ई, ठीक है, ई कॉमर्स website, ठीक है। आप लोग उतना इंग्लिश पे मेरा ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि मैं थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक करता हूँ एक्चुअली, तो आप अगर कहीं अगर थोड़ा बहुत मिस्टेक हो तो उसको इग्नोर करिएगा, आप खुद से समझ सकते हो उतना, ठीक है। तो मैं आ-, आप लोगों को एक्चुअली कॉन्सेप्ट में बताने वाला हूँ पूरा इस सीरीज़ में। तो ई कॉमर्स हम लोग नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। फिर हम लोग एक बनाएंगे फूड ऑर्डरिंग का भी, हम लोग फूड ऑर्डरिंग का भी हम लोग डायनेमिक website बनाएंगे, ठीक है, फूड ऑर्डरिंग का भी, ठीक है। इतना हम लोग के लिए इनफ होगा बैकएंड में, क्योंकि ये बहुत ही टाइम ले लेगा। स्टेप सिक्स में हम लोग जाएंगे, इतना सारी चीज़ें हम लोग को समझ में आ गई तो उसके बाद स्टेप सेवन में हम लोग आएंगे। स्टेप सेवन में हम लोग आएंगे फ्रेमवर्क, ठीक है। फ्रेमवर्क में हम लोग रहेगा front end, front end framework. Actually इसको पीछे लिखना चाहिए था, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, ठीक है। फ्रंट एंड फ्रेमवर्क पे हम लोग आएंगे, तो फ्रंट एंड फ्रेमवर्क में हम लोग देखेंगे फ्रंट एंड फ्रेमवर्क में हम लोग देखने वाले हैं react, ठीक है। ओनली react देखेंगे, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं हम, क्योंकि हम लोग को पहले ही bootstrap हम लोग को आ चुका है, हम लोग यहीं पे हम लोग bootstrap सीख लेंगे, ठीक है। तो हम लोग को सिर्फ फ्रंट एंड में react आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सिंगल पे अभी का ट्रेंड है सिंगल पेज एप्लीकेशन का, इसीलिए हम लोग सिर्फ आ, क्या बोलते हैं react सीखेंगे। और फिर बैकएंड में हमारा जो रहेगा एट नंबर पे, वो रहेगा backend framework, backend backend framework, ठीक है। बैकएंड फ्रेमवर्क में हमारा उसमें भी सिर्फ एक ही रहेगा, क्योंकि दस फ्रेमवर्क सीखने से अच्छा है एक फ्रेमवर्क ज़्यादा अच्छा से सीख लें, वो ज़्यादा बेटर है, laravel, ओनली laravel, क्योंकि Laravel is the most popular framework. आपको मैं दिखाता हूँ कुछ, आपको मैं देखिए आप गूगल पर सिंपल कर सकते हैं top five backend framework in twenty twenty two लिखिए, ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, ठीक है। देखिए पाँचवें नंबर पे आता है फ्लास्क, चौथे नंबर पर रूबी, तीसरे नंबर पर डी जेंगो, दूसरे नंबर स्प्रेक्स जेस, अब पहले नंबर पे आता है laravel, देख सकते हैं। देखिए Laravel the free open source PHP framework is created by the जो भी created Otwell and in introduces in develop application in the model view controller. ये बहुत ही बड़ा फ्रेमवर्क है, बहुत ही लार्ज फ्रेमवर्क है। इसको आप अगर आप सीख जाते हैं ना तो इसमें आपका कम से कम तो दस से बारह लाख का पैकेज आराम से लग जाएगा, ठीक है। इसमें दस से बारह लाख का पैकेज आपका आराम से, कोई रोकने वाला नहीं है, क्योंकि आज का ये ट्रेंडिंग फ्रेमवर्क है, ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग पे नंबर वन पे चल रहा है। तो laravel हम लोगों को सीखना ज़रूरी है। हम लोग ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे कोर चीज़ों पे, हम लोग का मेन फोकस रहेगा हमारा कि हम लोग फ्रेमवर्क को कैसे रीड आउट करें। हम लोग जल्दी जल्दी थोड़ा करेंगे, लेकिन जल्दी जल्दी में बहुत अच्छे से सीखेंगे। ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी में हम लोग कोर कॉन्सेप्ट को नहीं सीखेंगे, कोर नहीं आएगा तो हम लोग को फ्रेमवर्क सीखने में कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा फ्रेमवर्क जो आता है वो है react. तो इसको भी सर्च कर लेते हैं, top five, top five front end, front end framework, top five front end frameworks में देखते हैं तो सबसे पहला जो आता है फ्रेमवर्क वो है react, देख रहे हैं ना, react. तो यही दो फ्रेमवर्क है, फेसबुक द्वारा बनाया गया है इसको। तो यही दो फ्रेमवर्क है जो अभी ट्रेंड कर रहा है, स्टैटिस्टिक्स इसका देख सकते हैं। तो ये देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी टू में डेटा देखिए, इसका ट्रेंडिंग देखिए, इसका ट्रेंड देखिए react का देख सकते हैं, react कितना मार्केट लिया हुआ है, फोर्टी परसेंट मार्केट जो है सो react जेएस लिया हुआ है, ठीक है। Javascript का ही फ्रेम, इस सारे के सारे Javascript के ही, Javascript का एक्चुअली फ्रेमवर्क नहीं है, सॉरी सॉरी, ये Javascript का जो जे क्वेरी है, react जेएस है, ओनली फोर्टी परसेंट, मतलब पूरा मार्केट का आधा सिर्फ कैप्चर किया हुआ है सिर्फ react, react जेएस, ठीक है। तो बस हमारे इस चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और ये जो प्लेलिस्ट मैं बनाने वाला हूँ उसको सेव कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि मैं आने वाले वीडियोस में आपको और भी अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ कि हमारे क्या-क्या चीज़ें आने वाली हैं और क्या-क्या चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि ये जो सीरीज़ है बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि मैं इसमें अब, अब मैं आपको एज ए टीचर नहीं बताऊंगा, एज ए डेवलपर बताऊंगा, क्योंकि मैं एक कंपनी में वर्किंग हूँ, ठीक है, और मैं वर्क कर रहा हूँ, मैंने बहुत सारे website बनाए हैं, बहुत सारे वेब एप्लीकेशन बनाए हैं, तो मैं आपको एज ए टीचर नहीं बताऊंगा, मैं एज अ डेवलपर बना बताऊंगा कि आपको क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए एक्चुअली में काम करने के लिए, और आपको किस तरह के पैकेजेस जो है सो आपको मिल सकते हैं, कौन-कौन चीज़ें सीखने के बाद किस तरह की चीज़ें आप सीखते हैं तो किस तरह के पैकेजेस आपको मिलेंगे। ये सारे चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में, इस, आने वाले इस सीरीज़ में मैं बताने वाला हूँ। तो इस प्लेलिस्ट को पूरे के पूरे को सेव कर लीजिए, बहुत ही मज़े आने वाले हैं, ठीक है। और फ्रंट एंड से लेकर बैक एंड तक मैं आपको पूरा अच्छे से बताऊंगा, सो आपको किसी भी तरह के और किसी वीडियो में स्विच करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, ये थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि, आ, डिटेल में सीखने के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, ठीक है, और आपका टाइम जो है वेस्ट नहीं जाएगा, आप इसमें पूरे के पूरे टाइम को इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो thanks for watching this video and इस मैं एक बार और, और एक बार और मैं एक बात पूछना चाहता था आप सभी से कि एक्चुअली मैं इस वीडियो को जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप देख सकते हैं लिनक्स है, ठीक है, लिनक्स है, तो लिनक्स है। आप लोगों से मैं एक सवाल पूछना चाह रहा था कि आप लोगों को कौन सा इन्वायरमेंट ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं एक पोल दे दूंगा, जिसमें आपको कौन सा इन्वायरमेंट, लिनक्स और विंडोज़ दोनों में से कौन सा इन्वायरमेंट ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप एक डेवलपर हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको लिनक्स आना ही चाहिए, ठीक है। तो मैं फिर भी अगर आपको अगर विंडोज़ में चाहिए तो मैं आपको विंडोज़ के लिए भी मैं आपको ऑप्शन दे दूंगा, जिसमें ज़्यादा अगर वोट्स आते हैं मैं उसी में, उसी इन्वायरमेंट में, आ, जो है आप लोगों को Development सिखाऊंगा। एक्चुअली ऐसा नहीं है कि मैं लिनक्स में नहीं बताऊंगा, लिनक्स में ही बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स होंगे जो लिनक्स में सीखना चाहेंगे। मैं दोनों में ही सिर्फ मतलब पूरा का पूरा Development मैं स्टार्ट करूंगा, वो होगा जिस इन्वायरमेंट पे ज़्यादा लाइक्स आएंगे, ठीक है, ज़्यादा वोट्स आएंगे। बट मैं आपको दोनों में ही बताऊंगा कि जैसे आपको वी एस कोड कैसे कॉन्फ़िगर करना है, फिर आपका कनेक्शन कैसे बनाना है, इंस्टॉल कैसे करना है, ये सारी चीज़ें मैं दोनों ही इन्वायरमेंट में बताऊंगा ताकि आप लोगों को दोनों कन्फ्यूजन ना रहे, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ मैं किसी अदर किसी अदर टॉपिक के साथ, तो अभी के लिए बाय बाय।